दशकों बाद क्यों बिहार में बाढ़ से बर्बादी के हालात बने? क्यों लोगों को अपना घर द्वार छोड़कर कहीं और जाना पड़ रहा है? क्यों बिहार की आधी आबादी परेशान है और नाराज भी है? नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका news18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। दरअसल बिहार की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं जब बाढ़ से तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है। सड़कें जलमग्न हो चुकी हैं, लोगों के घरों में पानी भर चुका है, खेतों में पानी भर चुका है, यहां तक कि जो आधा बिहार है वो इस वक्त बाढ़ की बर्बादी से गुजर रहा है। आप देखिए हालात ऐसे हैं कि अब लोगों ने अपने घरों को छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर या फिर सड़कों पर डेरा जमा लिया है। बहुत बड़ी ऐसी आबादी है जिन्होंने अपना घर छोड़ दिया है और उनकी मजबूरी यह है कि वो सड़कों पर जा रहे हैं या किसी अन्य जगह जा रहे हैं। जिनके पास व्यवस्था है वो सुरक्षित हैं, लेकिन जिनके पास व्यवस्था नहीं है वो इस वक्त परेशान हैं और अपनी नाराजगी भी जाहिर कर रहे हैं। दशकों बाद बिहार में बाढ़ ने ऐसी तबाही मचाई है कि घर, खेत, सड़क सब कुछ जलमग्न हो चुका है। सिर्फ पानी ही पानी चारों तरफ नजर आ रहा है। तबाही ने सिर से छत छीन लिया, रोटी छीन ली, कपड़ा छीन लिया और सोचिए जब लोग रह नहीं पा रहे हैं तो कमाएंगे क्या और खाएंगे क्या। अब दूसरी बड़ी बात है कि खाना बदोश की तरह सड़कों पर रहने के लिए मजबूर तो हैं ही, लेकिन वहां पर भी अगर बारिश हो जाती है तो वो कहाँ जाएंगे, और हो ही रही है बारिश, तो ये स्थिति थोड़ी सी चिंताजनक बनती जा रही है। अब आपको हम बताने जा रहे हैं कि आखिरकार किन किन जगहों पर कौन कौन सी नदियां इस वक्त उफान पर हैं, अपने विकराल रूप में हैं और इसकी वजह से लोगों को दिक्कतें हो रही हैं, कौन कौन से क्षेत्र सबसे ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं। आधा बिहार इस वक्त बाढ़ की चपेट में है और आ, पानी के आगोश में पूरा समाया हुआ है। जीवन भर की मेहनत, जो कमाई जोड़ी गई थी, वो सब कुछ पानी में डूब चुकी है, यानी कि पानी में बर्बाद हो चुकी है या फिर पानी में बह चुकी है। आपको बता दें कि सीतामढ़ी में बागमती का तटबंध चार जगह से टूट गया, जिसकी वजह से रुन्नी सैदपुर का रूनी पंचायत पूरी तरीके से डूब गया और ग्रामीणों ने आरोप लगाया कि प्रशासन की तरफ से उन्हें अलर्ट नहीं किया गया था। इससे पहले जो बाढ़ से बच पाते, पानी उनके दरवाजे तक पहुंच चुका, यानी कि इसके पहले कि बाढ़ की दस्तक उनके दरवाजे तक होती, वो अगर उनको जानकारी होती तो वहां से जा सकते थे अपना जरूरी सामान लेकर, लेकिन जब तक पानी आ गया, जब उनके घर में पानी आ चुका था, तब उन्हें पता चला कि बाढ़ जैसे हालात बने हैं। वो उन इलाकों की स्थिति हम बता रहे हैं जहां पर लोगों को भरोसा ही नहीं था कि ऐसा कुछ भी हो सकता है और आनन फानन में उन्हें घर छोड़कर जाना पड़ा। दूसरी जगह आशियाना, उनको अपनी शरण, उनको शरण लेनी पड़ी और वो शरण कहीं और नहीं बल्कि सड़कों पे थी, खुले आसमान के नीचे थी, जहां कभी भी बारिश हो सकती थी। छोटे मासूम बच्चे, बुजुर्ग परेशान सबसे ज्यादा होते हैं क्योंकि इस दौरान न छत, न रोटी, सब कुछ इस वक्त तबाह होता हुआ कई लोगों के जीवन में नजर आता है। कुछ ऐसी ही तस्वीरें दरभंगा से सामने आई हैं, जहां पर जिले के कीरतपुर प्रखंड में बांध टूटने से पूरा गांव जलमग्न हो चुका है। क्या सड़क, क्या अस्पताल, क्या स्कूल, क्या मंदिर परिसर, क्या घर, सब कुछ, यहाँ तक कि एक मंजिला जो मकान है वो भी पानी में डूब चुके हैं। चौंकाने वाली बात यह, जरा सोचिए कि जिसकी मेहनत भर के साथ सालों की गाढ़ी कमाई एक मंजिला मकान में लगी होगी, उसका तो सब कुछ तबाह हो चुका है, सब कुछ बर्बाद हो चुका है, सिर्फ और सिर्फ तटबंध टूट जाने की वजह से। घर का मंजिला, एक मंजिला, पहला मंजिला पूरी तरीके से डूब चुका है। लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं है। प्रशासन से मदद की आस है कि प्रशासन उन्हें मदद पहुंचाएगी और उन्हें थोड़ी सी राहत मिलेगी। बेतिया की बात करेंगे, जहां बेतिया में Gandak नदी पर पानी का दबाव बढ़ा तो पीडी रिंग बांध देखते ही देखते ध्वस्त हो चुका है, जिससे आसपास के इलाके पानी भर चुका है पानी और बाढ़ का खतरा यहां पर भी मंडराने लगा है। हालात ऐसे हैं कि खतरे को देखते हुए प्रशासन यहां पर मोर्चा संभाल लिया है, यानी कि यहां पर लोगों को कुछ राहत मिली है। बिहार का शोक कहे जाने वाले कोसी नदी में एक बार फिर से कहर बरपा है। बेगूसराय के किरतपुर में बांध टूटने की वजह से लोगों का घर, खेत सब पानी में डूब चुका है। घर में रखा अनाज पूरी तरह खराब हो चुका है। लोग सड़क पर टेंट लगाकर रहने के लिए मजबूर हैं। अगर उनको वहां से भगाया नहीं जाता है तो, अगर वहां पर तेज रफ्तार वाहन नहीं चलते हैं तो ही रह पाते हैं, वरना उनके लिए बहुत मुसीबत का सामना इस वक्त करना पड़ रहा है। बिहार में एक बार फिर से पूरा तबाही का मंजर देखने को मिल रहा है। 16 लाख बुरी तरीके से प्रभावित हैं। कई जिलों में बाढ़ से हालात इतने ज़्यादा खराब हो चुके हैं कि जो तटबंध बनाए गए थे वो टूटने की वजह से लोगों के घर पूरे के पूरे जो कच्चे मकान थे वो गिर चुके हैं और अब लोगों के पास ठिकाना नहीं है कि वो जाएं कहाँ, क्योंकि चारों तरफ पानी, घर है नहीं, खाने के लिए है नहीं। प्रशासन की मदद कब तक पहुंच पाती ये भी कह पाना थोड़ा सा मुश्किल होगा। बिहार में सारी नदियां इस वक्त तूफान पर हैं। 16 जिलों में बाढ़ से हालात बद से बदतर हो गए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। एनडीआरएफ की टीमें मौके पर हैं। 12 और एसडीआरएफ की 22 टीमें तैनात की गई हैं। तो वहीं दूसरी तरफ सीतामढ़ी, बेगूसराय, तमाम जगहों पर लोगों को राहत देने के लिए रेस्क्यू टीमें मौके पर जरूर मौजूद हैं, लेकिन इस वक्त ऐसी तबाही, ऐसा मंजर देखने को मिल रहा है जो शायद बिहार के जनता ने सोचा भी नहीं होगा। लेकिन जिस तरीके के हालात इस बार बने हैं, वाकई में सोचने पर मजबूर करते हैं कि जो तटबंध टूट रहे हैं, क्योंकि ज्यादातर जो हादसे हो रहे हैं, जो बाढ़ की स्थिति बन रही है, वो सिर्फ और सिर्फ तटबंध टूटे जाने की वजह से हो रही है। अगर जो डैम्स हैं जिनके गेट मजबूत नहीं है, जिनकी दीवारें मजबूत मजबूत नहीं हैं, आसपास के इलाकों के लिए तो जान का खतरा हमेशा बना रहने वाला है। और इस वजह से ये बहुत ज़रूरी हो चला है कि जो बांध बनाए जा रहे हैं उनकी दीवारें मजबूत हो, ताकि इस तरीके के हालात दोबारा न बने। और अब आ, कई सारे आरोप भी लगाए जा रहे हैं, नाराजगी भी व्यक्त की जा रही है, लेकिन देखना यही है कि कब तक इन हालातों से मुक्ति मिल पाती है, कब तक ऐसी दयनीय स्थितियों से लोग उबर पाते हैं और एक बार फिर से जिंदगी पटरी पर आ पाती है। आप किस पर क्या राय है जरूर साझा करिए, कमेंट बॉक्स पर कमेंट करिए और बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए नेटवर्क की टीम के साथ। नमस्कार।